हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने वाले हैं हम इन began से बहुत ही शानदार सा नाश्ता जो कि फटाफट से बन जाता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और चटपटा बनता है। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाते हैं इसे। तो मैंने यहाँ पे छोटे साइज़ के ये लंबे वाले काले began ले लिए हैं। इनको मैं बीच से इस तरह से स्प्लिट कर दूँगी और इसको मैं चार स्लाइसेस में कट करूँगी। तो एक पार्ट से दो स्लाइस हो जाते हैं और एक पार्ट से दो स्लाइस, तो आसानी से एक began से चार स्लाइस निकल आती है। और अगर आपके began ज़्यादा बड़े हैं तो आप ज़्यादा भी स्लाइस कर सकते हैं। ये छोटे साइज़ के हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट began है, आप देख सकते हैं इसके अंदर एक भी बीज नहीं है। तो इस तरह का began हो तो ज़्यादा अच्छी बात है। तो बस इसी तरह से हम सारे began की स्लाइसेस निकाल लेंगे, लेकिन ध्यान रहे कि जो स्लाइसेस हैं वो एक साइज़ की होनी चाहिए, थोड़ी सी पतली होनी चाहिए। इस तरह से देख सकते हैं मैंने सारे began को कट कर लिया है और इसी तरह और बचा हुआ began जो भी है वो भी हम कट कर लेंगे। और बस इसको रखते हैं अब हम साइड में और बनाते हैं इसका घोल। तो यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें मैं तीन बड़े चम्मच बेसन ले लूँगी। आप चाहें तो इसमें एक दो चम्मच चावल का आटा भी मिक्स कर सकते हैं। मैं ये नाश्ता पूरा बैग सॉरी बेसन से ही बना रही हूँ। तो मैंने तीन चम्मच बेसन ले लिया है। थोड़ा सा पिंच ऑफ हल्दी ले लेंगे और साथ ही में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और डाल रही हूँ यहाँ पे आधा चम्मच अच्छे से लाल मिर्च पाउडर, तीखा है थोड़ा सा, और बस साथ ही मैं यहाँ आधा चम्मच अजवाइन ऐड कर दूँगी इस तरह से क्रश करके। तो बस अब इतने मसालों में थोड़ा सा हमें सोडा डाल देना है, ये बेकिंग सोडा है। और बस इसको हमें मिक्स करें करना है पानी के साथ और इसका एक अच्छा सा घोल बना लेना है। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और हमें इसका ज़्यादा पतला घोल रेडी नहीं करना है, थोड़ा सा थिकी होना चाहिए। तो इस तरह का बैटर हमें चाहिए, थोड़ा सा थिकी। देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल स्टिकी जैसा हो रहा है। तो बस अब ये एकदम रेडी है। अब हम यहाँ पे अपने began के स्लाइसेस को इसमें डिप करेंगे और गर्मा गर्म ऑयल में इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तो इसी तरह से मैं सारी स्लाइसेस को डीप फ्राई कर लूँगी और बस पाँच मिनट में ये कुक हो जाते हैं। अच्छे से मीडियम फ्लेम पे हम इन्हें कुक करेंगे क्योंकि began बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था तो बहुत ही जल्दी से ये पाँच मिनट में कुक हो जाता है। तो अच्छे से हम इसको अलट पलट के गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेंक लेंगे और देखिए कितना जल्दी से ये सिक गया है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बनाइएगा इस रेसिपी को ज़रूर से कभी और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं।
तो बस अब इनमें बहुत अच्छा सा एक कलर आ गया है, ये एकदम रेडी है, बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं। तो अब हम इन्हें कढ़ाई से निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी तरह से बाकी के बचे हुए began स्लाइसेस को भी हम डीप फ्राई कर लेते हैं। है ना बहुत आसान रेसिपी। फटाफट से began को कट करिए, घोल रेडी कीजिए और इस तरह से डीप फ्राई कर लीजिएगा। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो बस ये बिल्कुल रेडी है अब प्लेटिंग के लिए। तो चलिए हम प्लेट लगा लेते हैं फटाफट से। तो देख सकते हैं कितने ही अच्छे बनके तैयार हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बने हैं और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो आप इन्हें किसी भी केचप चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं और इनका थोड़ा सा टेस्ट और इन्हेंस करेंगे हम चाट मसाले से। तो मैं थोड़ा सा इसके ऊपर चाट मसाला स्प्रिंकल कर दूंगी तो ये और ज़्यादा टेस्टी हो जाएंगे। तो इस तरह से कभी भी बारिश में अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो तो ज़रूर से इस रेसिपी का लुत्फ़ उठाइए। और देख सकते हैं अंदर से कितने ही अच्छे से ये कुक हुए हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो बहुत ही शानदार रेसिपी है, इजी रेसिपी है। जब कभी भी चटपटा खाने का मन हो इसे ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। और ये देखिए फटाफट से ये बन जाते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। तो मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.